नमस्कार हम और चट्थीजगर देख रहा है आप मैं हूं प्रशांद कटारे और बुलेटिन की शुरुवात दिली से खबर के साथ जहां प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी से मुले हैं चट्थीजगर के मुख्यमंतरी साय सीम साय ने प्यम मोदी को बधाई दी है तीसरी बार प्रधान मंतरी बनने पर उन्होंने शुपकाम ना और बधाई दी हैं 16 गड़ की योजनाओं के बारे में भी विस्तरज जानकारी प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी को दी है 36 गड़ विजन नेट दरेट 2047 की जानकारी उन्होंने पीम को दी साथी 6 महिने के नकसल अभियान के बारे में भी बताया है इसके लावा ग्रामिनों के बीच विश्वास बहाली पर कैसे 36 गड़ सरकार काम कर रही है इसकी भी जानकारी दी नकसल गड़ के नभे गाओं के लिए 23 केमप खुले गए हैं बविश्वें 29 केमप शुरू करने की भी योजना है तो ये तमाम जानकारी मुखी मंतरी साथी ने प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को दी है और दिल्ली से निव्जेटीन समवाद दाता अश्रफ काजमी हमारे साथ जुड़ गए हैं अश्रफ आज मुखी मंतरी साथ दिल्ली में हैं पीम मोदी से मुलाकात हुई है 36 गड़ की जानकारी देश शुपकामनाय दी हैं कुछ और विशेश चर्चा भी हुई है 36 गड़ को लेकर पिल्कुल देखिए कई मुद्धों पर चर्चा हुई है सबसे महत्मून तो उन्होंने अपने मंतरी मंडल के 6 महीने के जो उन्होंने काम किये हैं उसके बारे में बताया है साथ-साथ ही पार पर्दान मंतरी को पर्दान मंतरी पद्र की जिम्मेदारी समालने के लिए बताई दिये और इसके बाद थोड़ा सा उन्होंने एक हल्की बुल्ग की चर्चा मंतरी मैंडल विस्तार को लेकर भी किये हाला कि जो इस पर अंतिम फैसला है वो संगठन के जो अध्यक्ष होते हैं यानि भाजपा के अध्यक्ष जेपी नट्डा उनको करना है उनसे भी उनकी मुलाकात है उसमें चर्चा की गई है कि मंतरी मंडल में किन को शामिल किया जाए कौन वो चेहरे हो जिनको अब जो जगा खाली हुए खास करके जब ब्रिजमोना गर्वाल ने इस पीपाद दे दिया है तो उनकी जगा और एक जो पहले से रिक से जगा थी उस पर किन को या जब मंतरी मंडल में शामिल किया जाए कौन वो चेहरे हो तो इन सब पर भी तर्चा की अला कि अंतिम फैसला जो है वो राइपूर में ही बदाएंगे या आकर और क्या रहा और कैसे है वो सब चीजे यहाँ जब इन से केंदरी ने तरह से पूरी तरह से फाइनल हो जाएंगी तब इसको जार्जनिक किया जाएगा यानि पहले राज़िपाल से भी समय लिया जाएगा मंतरी मंडल विस्तार का कि यहां से दिल्ली से हरी जंडी मिलने के पाद भी विश्तु देफ साइब यहां से रवाना होंगे और पिर इसकी खोशना जो है वो की जाएगी और हो सकता है कि केंदरी ने तरह से जो सम्मधित चेहरे हों उनको एक सूचनात्मक जानकारी भी देनी गई होगी कि आप मंत मंतरी की तरफ से ही की जाए ठीक शुक्रिया आपका अशर फिस पूरी जानकारी के लिए और आगे बढ़ेए पिम मोदी से मुलाकात के बाद सीम साय ने संसद भवन में 36 गड़ के सांसदों से मुलाकात की इस दौरान सीम ने सांसदों के साथ लंच भी किया है ये तस्वीरें सामने आई है 36 गड़ के सांसदों के साथ मुलाकात भी हुई चर्चा भी हुई संभव है तो और राजनीतिक विशे रहे होंगे कि आखिर कैसे अब 36 गड़ के लिए जो सांसद हैं तो जादा से जादा योजना एलाएं विकास 36 गड़ पर फोकस रहे और आज आपातकाल की उननचासफी बरसी पर बीजे पी पूरे 36 गड़ में काला दिवस मना रही है जिसको लेकर मुक्यमंत्री विश्नु देव साय ने सोशल मीडिया एक्स पर एमर्जेंसी का वीडियो पोस्ट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि काना शाही रवये की उपज भारतिय लोक्तंतर और राजनीपी के सबसे काले अध्याय आपातकाल यानि 25 जून 1975 की विरोध में उठी प्रतेक आवाज और देश को जागरित करने वाली विभूतियों को सादर नमन तो सियम विश्मुदेव साय ने ट्विट किया है एक्स प्लैटफॉर्म पर और इमर्जेंसी का जिक्र करते हुए उन्होंने लिखा है ताना शाही रवये की उपज भारतिय लोक्तंतर और राजनीती के सबसे काले अध्याय का हिस्सा है और अगली खबर करूख करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर है खबर संसद भवन से है ए आई एमाई एम के नेता सदीन वैसी जब संसद की शपत लेने पहुंचे तो उन्होंने जैभीम जै तेलंगाना के साथ जै फिलिस्तीन का भी नारा लगाया इसके बाद संस में हंगामा शुरू हो गया वी जै पी ने वैसी के जै फिलिस्तीन वाले नारे का विरोध किया है इस तूरिये आखिर जब शपत ले रहे थे आई एमाई एम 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 एप नेता तब उन्होंने क्या नारे लगाया इसके फराइज और वफादारी से अंजाम दोंगा जै भी जै फलस्तीन तक्बीर अल्ला हूए! इस उह दे को मैं समान ने वाला हूं, इसके फराइज और वफादारी से अंजाम दूँगा! जै भीम, जै फलस्तीन तक्बीर अल्ला हूए"! और उदर कॉंग्रेस निता और राहूल गांधी ने एठारवी लोग सभा में सांसद पद की शपत लीज दोरान विसंसद भवन में समविधान की कौपी लेकर पहुँचे और शपत से पहले समविधान की कौपी दिखाई शपत ग्रेंट करने के बाद राहूल गांधी ने जैहिंद और जैस सम्विधान का नाराभी लगाया राहूल गांधी, having been elected a member of the house of the people, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. जैहिंद, जैसंविदान विरोध का सामना भी करना पड़ रहा है, उन लोगों के जरे जिनके जो अवैद मकान हैं दिर्माड है, हटाए जा रहे हैं, उनका लगातार विरोध का सामना भी करना पड़ रहा है, अतिकरमन कारियों ने चक्का जाम भी किया और उन्हें दूसरे आवाज देने की मांग भी वो कर रहे हैं कहीं दूसरी जगह पर हाला कि प्रिशासन बाचीत कर रहा है ताकि शांती से जो अवैदती कर्मन हैं उसे हटाए जा सके है उमेश मौरे हमारे साथ जुड़े हैं जानकारी के साथ उमेश बाचीत का बाचीत हो रहे है क्या दूसरा चैसो से जादा मकान अभी तक खटाए जा चुके हैं गतीरोध बना हुआ है या फिर हालाद चान्त हैं देखें निश्कीत रुप से गतीरोध अभी भी बना हुआ है गतीरोध इसलिए है क्योंकि पचास से ऐसे लोग है जिनको अभी भी मकान अभंटिद ने किया गया है जिससे लेकर लगातार उन लोगों को जिला प्रशासन अगनिगम से मांग कर रहे है कि उनको दूसरी जगा शिप्ट किया जाए उसके बाद ही मकानों को खाली किया जाए लेकिन निगम की जो कारवाई है वो लगातार देखने को मिल रही है आज भी लगबक सौ से अधिक मकानों को तोड़ा गया है वहीं जो पीडित परिवार है वो मंदिरों में सड़कों पे रहने के लिए मजबूर है अला कि प्रशासन जरूर ये कह रहा है इसके अलावा इससे पहले 1160 मकान हुआ करते थे उसमें से 400 लोगों को पहले ही सिप्ट कर दिया जिया था चूंकि 742 मकान बचे हुए थे तो ये हटाने की जो कारवाई तोड़ पुड़ की कारवाई है वो जा रही है लेकिन कहीं न कहीं बरसात के दिनों में इस तरीके से अतिकरमन की कारवाई को लेकर लगातर सवाल भी उट रहे हैं बिलकुल बिलकुल व्याभारिकता जरूर ध्यान रखनी चाहिए थी जब ये एक्शन किया रहा था तो 742 मकान जिने हटाया जारा शुक्री आपका आउमेश जानकारी के लिए धन्यवाद और अब खबर आजनात गाउं से जहां चार नकसली गरफतार किये गए हैं ये बड़ी खबर है पुलिस ने चार नकसली को गरफतार किया गया है बड़ी सफलता पुलिस के लिए ये कही जा रही है मदनवाडा थाना के केरकेटा से इन चार नकसलीों की गरफतारी हुई है और इनकी गरफतारी के बाद पुलिस ने ने मीडिया के सामने भी पेश किया चारों नकसली के खिलाफ गंभीर मामलों में अपराद काप्ष काइम है जो जानकारी मिल रही है और बड़ी अगर हम कहें तो सफलता ये पुलिस के लिए है चार नकसलियों के एक साथ गरफतारी हुई है राजनाद गाओं के मदन वारा थाना के केर केटा से गरफतारी की गई है पुलिस ने चारों की गिरफतारी के बाद ने मीडिया के सामने भी पेश किया अलगी लगाता रेंटी नक्सल आपरेशन सेक्ट तौर पर चला जा रहे हैं और बस्तर रेंच के आईजी सुन्दर राजपी ने नक्सलियों के नक्ली नोट चापिने के खुलासे के बाद सतर करयानी की अपील की है उन्होंने नक्सल प्रभावित अलाकों के लोगों से कहा है कि वो पैसों के लिए इन देन में साथधानी बरते गोरतलबे की आहाल ही में सर्चिंग के दौरान सुरक्षावलों को नक्सलियों के ठिकाने से नक्ली नोट चापने की मशीन बरामक दूई थी जिसके बाद सुरक्षा जैंसियां अलर्ट हो गए बस्तर रेंज के आई जी सुन्दर राजपी ने कहा कि नक्सलियों की कमर डूप चुकी है आर्थिक कनेक्शन खत्म हो चुका है यही वजह है कि नक्सली नकली नोट चाप रहे है जो माहोदी को हर प्रकरकर जो उनकी साजीस में सावदनाना आवशकता है कास दोरफरा भी जो फेक करेंसी का भी प्रिंट करने के लिए माहोदी जो रहे है कि उनका साजीस का परदापस हुआ है इसे शेत्र की जंते से हम अपिल करने चाहते हैं जो कोई भी बैंकिंग सिस्टम जो रिगलर फॉर्मल बैंकिंग सिस्टम से जादा से जादा अपना ट्रैंसक्शन को सामिल करने के लिए प्रहाइस करें और अन्य जाय में जहां पर भी भूगदन मिल रहा है या भूगदन कर तरीकेदार कशेप के रायपूर स्थतावास पर जाकर उनसे मुलाकात किया और चेहन प्रक्रियाश शुरू करने की मांगी चेहने तब भी अर्थियों का कहना है कि 6 मईए 2024 को बिलासपूर हाई कोट ने भरती प्रक्रियाश शुरू करने का आदेश दिया था इसके भरती प्रक्रियाश शुरू नहीं की जा रहे हैं गोरतलबेगी अक्टूबर 2020 में एपेक्स बैंक भरती के लिए परिक्षा हुई थी और दिसंबर 2024 में रिजल्ट जारी किया गया था मंत्री जी से हम लोग इसलिए मिलने आया हैं सिर्फ रिक्षेस्ट करना चाहते हैं कि मंत्री जी एक बार गम से गम भरती प्रक्रियाश आगे बढ़ाने के लिए अभी भाग अधिकारियों को बोल दे बस हम लोग से यह रिक्षेस्ट है कि मैं हम साथ से आट महीं हो गया हम लोग को सब एकोनोमिक प्रेशर भी है कि यह है वह है पाहर बाहर से आना पड़ता है तो हम लोग बहुत परिसान है मैं हम लोग तो पहले कोशिश करेंगे कि मंत्री जी हम लोग पूरी उम्मिद लेका है कि मंत्री जी आदेश दे अगर नहीं होता तो पूरी ग्रूप इच्छा मित्यों की मांग करेगी जो की सरकार के उपर है जोइनिंग देना हम लोग तो यहीं चाह रहे हैं कि